जी कैसे सबा मैं सुखुंदर राजफुद बद कर रहा हूं राजफु जॉन से ग्रेटर मुहाली न्यू सनिकले सेक्ट्रिक 123 में मैं आपके लिए 3BH के फ्लाइट्स लेकर आया हूं यह हमारे 3BH के बहुत स्पेशेस रहने वाले हैं यह प्रॉपर एरपोट रोड पर प्र 500 मिटर पर रहेगा यह आप जो देख रहे हो फ्रन्ट एलिवेशन डिजाइन वर्क सेम एजट इजी रहेगा ग्राउंड फ्लोर फस्ट फ्लोर में वेलबल्टी है और जो यह स्पेशेस हैं 160 गज में प्रॉपर 160 गज में बने हुए प्रॉपर इसका 160 गज कवर्ड एरिया यह हमारे ग्राउंड प्लस टू है जो इनका प्राइज रहेगा 62 टॉफ फ्लोर है विद रूफ राइट 61 फस्ट फ्लोर है 62 ग्राउंड रहेगा मैं एक बड़ आपको सेंपल हमारा रेडी है मैं दिखा रिता हूँ यह हमारी मेर एंट्रेंस है जो हमारा सेंपल है यह ग्राउंड फ्लोर पर बना हुआ है स्पेशेज ड्राइंग रूम हमारा एक सुसाट गज के थ्री बीच के फ्लैट्स का फस्ट फ्लोर पे भी एज़टीज रहने वाले बाल्स बालकनी भी एज़टीज रहेंगी यह जो ड्राइंग रूम का साइज रहेगा फस्ट फ्लोर टॉप फ्लोर जो फ्लाइट का ले आउट है जैसे ग्राउंड फ्लोर के है हमारे सेंपल के एज़टीज ही मिल जाएगा यहां पे हमने अभी सेवन सिट्टर सोफा लगाया हुए यहां पर फोर सिट्टर फाइव वाल टाइल रहेगी मॉलर किचन भी बहुत जाएज स्पेशियस है आपको एजटीजी मिलने वाली है इसमें सीलिंग जो में इंट्रेंस है वह है दो बेड्रूम इज़र हैं दोनों के साथ अटैच वाश्रूम है जो थर्ड बेड्रूम भी है उसके साथ भी अटैच वाश में कबर्स मिल जाएंगा लगा डिजाइन के कबबर्स हैं LCD पैनल भी है लगा डिजाइन के जो फ्रंट का सर्माई का उसी के साथ मैचिंग किया आ हमने LCD पैनल की अंदर भी सके सरमाई कभर कर कि कहीं भी एट वर्क नहीं सारा हमने चे सब़द्ध त हमने पॉछ रखाया हुआ हुआ है कि अंदर भी स्कूर्माइक का भरक रहे गा जैसा फ्रेंट का सरमाइक कैं अंदर ही है ज़िएध अठी जी हम ने जो साइज रहे का वह साड़े बारां मैं साड़े चोदे सका बेद्रूम का साइज है पिछे बालगनी का एरिया उधर से भी हम एंटर कर सकते हैं इधर से भी एंटर कर सकते हैं जो ग्राउंड की जो फ्रेंट एलिवेशन है हमारा उदर से भी बालकनी या फ्रेंट पर भी वह मैं एक बर धिखाऊंगा आपको यह मारी पालकनी वाशिंग रिए बैक साइड अपन रहेगी फस्ट और टॉप की इस सेकंड बैडरूम है बैडरूम के साथ अटैच वाश्रूम रहेगा स्पेशियस है दोबैचार की वॉल्ट ही ले है रुक्का की बादस्टिंग रहेगी अंदर जैग्वार की टैप्स है कबड्स के साथ ही मैचिंग है जो हमारा LCD पैनल है सीलिंग का डेजाइन अलाग है वाल पर आजटीज ही आपको डेजाइन मिल जाएगा इसमें जो मिलेगा नहीं वो कर्टन्स सोफे अफनीचर टाइप जैसे सोफे बैड वगरा यह चीज मिलेगी बाक्की आपको यह थर्ड बेडरूम है अटैच वाश्रूम के साथ है यह अपना फ्रेंट एलिवेशन है यहां पर बालकन ही आजबती है ग्राउंड पर भी है यह हमारी फ्लोर्स है एनिटाइम मोस् वेलकम सेवन डेज अवेलबल्टी है जब मर्धी ऑविस्जट करने के लिए बहुत अच्छे स्पेशिस फ्लैट्स हैं त्रीपी अच्के एरपोट रोड पर प्रॉपर ही हमारे बने हुए है एनिटाइम मोस् वेलकम है दी